Hello everyone, botanist YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं concept of metabolism. The sum of all chemical reaction inside the living system called metabolism. जो भी हमारे पास केमिकल रिएक्शन होते हैं हमारे लिविंग सिस्टम की बॉडी में, उसको हम बोलते हैं metabolism. Metabolism जो है एक सिर्फ एक स्टेप नहीं होता है, इसमें मल्टी स्टेप प्रोसेसेस होते हैं जिसको हम मेटाबॉलिक pathway बोलते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमारे पास जो ग्लाइकोलाइसिस होता है वो टेन स्टेप का होता है और इसमें बस ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो है वो टू पायरुविक एसिड में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है। Anabolic pathway and catabolic pathway. Anabolic pathway हमारे पास वो होता है जिसमें जो है बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ प्रोसेस, मतलब जिसमें किसी चीज़ की कंस्ट्रक्शन होती है। और Catabolic हमारे पास वो होता है जिसमें किसी की ब्रेक डाउन होती है, ब्रेक डाउन प्रोसेस होता है, ठीक है। इसमें एंडोजेनिक होता है, एंडोजेनिक होता है मतलब और कंज्यूम करता है एनर्जी को, और इसमें एक्सोजेनिक होता है और ये हमारे पास रिलीज करता है एनर्जी को, ठीक है। Anabolic pathway वो होगा इसमें प्रोटीन की सिंथेसिस होगी, और catabolic pathway हमारे पास वो होगा जो ग्लाइकोलाइसिस जो है वो कन्वर्ट होती है टू पायरुविक एसिड में। Role of enzyme in metabolism. Metabolic pathway every step regulate by a specific enzyme, enzyme regulate reaction. मतलब कि जो मेटाबॉलिक pathway है उसमें हर एक स्टेप में जो एक enzyme होता है जो बस रेगुलेट करता है इन रिएक्शन को, ठीक है। बायोकैटलिस्ट वो होते हैं जो increase the rate of biochemical reaction. End product may be formed in excess than required wastage of energy and material. अब आते हैं हमारे पास role of ATP, adenosine triphosphate in metabolism. Catabolic pathway होता है इसमें हमेशा जो है वो एनर्जी जो है वो रिलीज होती है, ठीक है। एग्जाम्पल सेल रेस्पिरेशन के लिए glucose is enzymatically catabolism step break down into water and CO2. Release energy is store as chemical energy. High energy high energy bond of ATP molecule by phosphorylation of ATP. ADP की जब फॉस्फोराइलेशन होती है तो हमारे पास ATP बनता है और इसी में बस एनर्जी को जो है वो स्टोर करके रखता है। ATP जो है वो एनर्जी चक्र is hydrolysis and chemical energy release varies endergonic metabolic reaction and function. Chemical energy release during the hydrolysis of ATP, ठीक है। As light energy in bioluminescence in the जो बस एनर्जी होती है वो अलग अलग फॉर्म में होती है। जैसे लाइट एनर्जी जो बायोल्यूमिनेसेंस इन ग्लोवॉर्म्स में होती है, as mechanical energy muscle contraction for movement of body energy, as electric impulse जो हमारे पास होते हैं nerve impulse conduction of nerve fibres में होती है, हीट एनर्जी इन होमोथेरेपी। अब हम बात करते हैं enzymes. Enzyme जो है water soluble colloidal organic macro biomolecules होते हैं, होली और पार्शियली जो है प्रोटीनस इन नेचर। Enzyme जो वाटर सोल्युबल होते हैं, कोलाइडल ऑर्गेनिक और मैक्रो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं, होली और पार्शियली जो है प्रोटीन्स की तरह जो होते हैं इनका नेचर होता है। Capable of catalysing specific bio biochemical biochemical reaction under specific condition of और ऑफ टेम्परेचर एंड पीएच, ठीक है। डिस्कवरी किसने की थी? लुइस पाश्चर ने की थी Fermentation of yeast cell. Enzyme जो है वो उसका इन जो है वो आ गया इन जाइमा होता है ईस्ट, इनसाइड द ईस्ट, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ क्या होती है हमारे पास enzyme? Properties of enzymes polymeric organic compound होते हैं ये। Enzyme are wholly और partially by RNA. Enzyme micro amount used again and again, जो हमारे पास ये enzymes होते हैं हम इसको बार बहुत बार हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Enzyme जो है biological in origin are always produced in living cell, मतलब कि हम इसको, और ये हमारे पास थ्री डायमेंशनल टर्शियल स्ट्रक्चर होता है। ये biocatalyst help in reaching equilibrium constant, मतलब कि इक्विलिब्रियम को कांस्टेंट रखने के लिए भी हम बायोकैटलाइस्ट को हेल्प करते हैं, ठीक है। ये हमारे पास हेल्प करता है, ठीक है। Enzyme are substrate specific, like example हो गया मेल्टोज हो गया, सक्रोज हो गया, लैक्टोज हो गया। स्पेसिफिक इसकी सीक्वेंस होती है और ये रिवर्सिबल रिएक्शन होता है। बात करते हैं enzymes versus inorganic catalyst. Catalyst हमारे पास होता है जो increase the rate of chemical reaction, और बायोकैटलाइस्ट हमारे पास वो होता है जो हमारे पास जो है बायोकेमिकल रिएक्शन की जो रेट को इंक्रीज या फिर डिक्रीज करता है, ठीक है। Both are effective in very small amount, ठीक है। शॉर्ट लिव्ड कॉम्प्लेक्स होते हैं, both remain unchange in the reaction, no effect on equilibrium of reversible chemical reaction, जो हमारे पास कोई इफेक्ट नहीं बताते कभी भी जब कोई इक्विलिब्रियम रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन हो। Importance of enzyme, ये बस मेटाबॉलिक रिएक्शन को कंट्रोल करता है एट कंट्रोल टेम्परेचर, ठीक है। और this act as biocatalyst to speeden the rate of biological function. Yes, biocatalyst होता है जो स्पीड करता है रेट ऑफ बायोलॉजिकल फंक्शन को, ठीक है। Mechanism of enzymes action, तो Lock & की हमारे पास एक mechanism है जिसका हम बात करेंगे। Lock & की mechanism हमारे पास वो होता है enzymes where active centre catalytic sites और active site substrate molecule intimate association by their specific area called reactive sites. मतलब एक साइट होता है जहाँ पे एक एक्टिव सेंटर होगा, कैटालिटिक सेंटर होगा, जहाँ पे जो एक्टिव कोई सबस्ट्रेट को जानेंगे तो उस पर जो है हमारे पास वो एरिया जो है वो स्पेसिफिक करेगा, ठीक है। मतलब वो एरिया जो है उसके साथ रिएक्ट होगा, इसको हम बोलेंगे reactive site. This active site are specially only special substrate molecule with proper geometrical shape can fit correctly. उस साइट में हम एक सबस्ट्रेट लेंगे, कोई भी सबस्ट्रेट हो गया, उसको वहाँ पे रखेंगे करेक्टली करके, और उसके बाद सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, उसके बाद जैसे ई, ई एक्स कॉम्प्लेक्स जो है डिसोशिएट होगा, हमारे पास एक प्रोडक्ट और एक enzymes बनेगा। जैसे हम यहाँ पे बात करते हैं, जैसे enzyme है, उसके बाद सबस्ट्रेट रख दिया हमने, दोनों को मिक्स कर दिया, और enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स होगा, यहाँ पे enzyme अलग और प्रोडक्ट अलग बन जाएगा, ठीक है। Lock & की mechanism, ये बस enzyme है, इसका ये एक्टिव साइट है <clears throat> जिसमें हम सबस्ट्रेट को यहाँ पे रखेंगे, ये दोनों कॉम्प्लेक्स बनेंगे और उसके बाद हमारे enzyme अलग चला जाएगा और प्रोडक्ट जो है वो अलग चला जाएगा। ये हमारे पास आ गया Lock & की mechanism. इसी के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.